लाइप टीवी एस्पेर्स गर नमबर वन न्यूज कैनल दरसल मामला या है कि नेगरपालिका वाड नमर पंद्र्या की निवासिनी मैमून इशा ने जब अपने परिवार रजिस्टर की नकल देखी तो वो हैरान हो गए हैरान होने वाली बात या दी कि मैमून इशा को नेगरपालिका के कुटु में रजिस्टर में 31 जुलाई साल 2017 में मैं तक घोशित कर दिया गया था जीवित महिला जब अपने को परिवार रजिस्टर में मला अवस्था में पाई तो उसके होश उड़ गए महिला ने पत्रकार वारता में बताया कि नगरपाली का पश्याद और मेरा पुत्र श्रमसाद अंसारी द्वारा मुझे परिवार रजिस्टर में मता घोशित कर दिया गया है और इसी के क्रम में पुत्र समस्त संपति को हलब कर बैठा हुआ है वहीं पुत्र श्रमसाद का कहना कि इसमें मेरा कोई दोश नहीं है ये सब नगरपालिका का काम है, नगरपालिका समझे, गौरतलब हो कि जैसे ही या मामला मेडिया में आया, तो परिवार रजिस्टर में म्रत पड़ी बुजर्ग महिला रातो रात जीवित हो ठी, वहीं शक के घेरे में है नगरपालिका की कारिश्यली, नगरपालिका की कुट इसके आवेदम पर माता को जीवीत किया गया। वहें इस विश्य को लेकर महिला ने रसला इस डियम से लेकर डियम बरिया तक शुकायती पत्र सौपा है। लेकिन सारे अधिकारी इस गंधीर विश्य पर चुपी साधे बैठे ही। वहें लोगों का कहना की जल्द हो नगरपारिका के दोश्यों पर कड़ी कारेवाही। वहें कुछ लोगों का कहना की कारवाय में देरी होना नगरपारिका की कर्मचारियों और अधिकारियों की मिली भगत का इशारा कर रहा है। बलियाज से सम्वाद दादा रागवेंदर कुमार गौतम की रिपोर्ट